नमस्कार आप सुभी का बहुत बहुत स्वागत है इंज्या नियूस में मैं हूँ आपके साथ कशिश पांडी 35 चोप्डा और रागोचधा की शादी से पहले प्री वेडिंग फंक्शन जो है वो शुरू हो गए है अरदाज, किर्तन और सूफी नाइट के बाद अब कपल की शादी की दूसरी रश में की जा रही है इसे बीच रागव के डिजाइनर पवन सच्देवा जो की उनके मामा भी है उन्होंने उनकी शादी के अटायर के बारे में बात की है आपको बता दे कि रागव के इंगेजमेंट ड्रेस भी पवन सच्देवा नहीं डिजाइन की थी मीडिया से बाच्चित करते हुए पवन सच्देवा ने कहा हमारे लिए उनके आउटफिट डिजाइन करने का ये एक फुल ओफ वीक रहा रागव के पास फिटिंग के लिए वक्त नहीं है क्योंकि राजनेते कामों में बिजी हैं किसी तरह से हमने सब कुछ किया मैंने सब इवेंट्स के लिए उनका कैजूल आउटफिट से लेकर फॉर्मल लुक तक सब कुछ डिजाइन किया है वहीं मशूर डिजाइनर आगे कहते हैं वे मेरा भतीजा है मेरी सगी बेहन का बेटा है वे 9 साल की उमरे से ही मेरी डिजाइन किये गए हुए आउटफिट स्पहन रहा है वहीं रागफ परनिती की शादी के फंक्शन के बारे में बात करते हुए पवन ने कहा हर सेरिमिनी की एक कलरफुल थीम होती है हमने उनके लोग को पढ़निती के लोग के साथ ट्विन किया है और शादी को लेकर रागफ के बारे में बात करते हुए पवन सच्देवा ने कहा ये उनके लिए एक नई शुरुआत है वे बहुत एकसाइटिड है और हो ना भी चाहिए क्योंकि उनकी शादी है वे एक पावर कपल हैं वे साथ में अच्छे लगते हैं ये है एक पावर पैक शादी होने वाली है और वे हर तरह से एक दूसरे को कम्प्लीट करते हैं वे पावर ने आगे कहा हम अपनी फैमली में पढ़निती को पाकर बहुत खुश हैं जिसे जाहिर करने के लिए हमारे पास जो है शब्द नहीं है वे है एक वंडरफुल परसनालिटी है तो जैसे कि मामा ने भी अपनी बहु की तारीफ कर दी है जी हाँ आप देखना होगा कि कल ये कौन से ड्रेस कर पहनते हैं क्योंकि मामा ने ही अपने भतीजे की जो है ड्रेस आउट्फिट जो है सारे उन्होंने ही डिजाइन करी है इंगेजमेंट में भी उन्होंने करी थी अब शादी में भी उन्होंने करी है अब फाइनल जो लुक आएगा वो तो हमें कली पता चुलेगा जैसे इंसाइट फोटोस आती हैं हम आपके साथ जरूर शेयर करेंगे और परनिती और राघव के शाधी की तमाम अपडेट्स के लिए जुड़े इंजनियर्स के साथ